नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे दोस्तों हिंदी के 30 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। ये प्रैक्टिस सेट थर्ड है, मैं फर्स्ट और सेकंड पहले ही डाल चुका हूं। यदि उस वीडियो को आपने नहीं देखा है तो उसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाकर आप उन वीडियो को देख सकते हैं। ये जो 30 प्रश्न दोस्तों बहुत ही अच्छे प्रश्न हैं, तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा और अंत में मुझे जरूर बताइएगा कि जो आज के 30 प्रश्न है उसमें आपको कितने नंबर आए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है,
लिखित कार्य की जांच में बच्चों की सहायता लेने से क्या होता है? दोस्तों आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से आपको सही आंसर चुनना है। तो इसका सही आंसर होगा लिखित कार्य की जांच में बच्चों की सहायता लेने से बच्चों को दूसरों की हस्तलिखित सामग्री को पढ़ने का अवसर और अवलोकन क्षमता के विकास का अवसर मिलता है। तो इसका जो सही आंसर होगा तीसरा होगा। अगला प्रश्न है, स्वलीन विकार में बच्चा किस प्रकार का अनुभव करता है? दोस्तों आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से आपको सही आंसर चुनना है। तो इसका सही आंसर होगा स्वलीन विकार में बच्चा सामाजिक अंतःक्रिया और संप्रेषण में कठिनाई का अनुभव करता है। तो इसका सही आंसर होगा दूसरा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस उद्देश्य के लिए प्राथमिक स्तर पर भाषा नहीं सीखी जाती? आपके सामने चार विकल्प है दोस्तों, इसमें से आपको बताना है कि प्राथमिक स्तर पर भाषा नहीं सीखी जाती किस उद्देश्य के लिए। तो इसका सही आंसर होगा जीवन की विभिन्न स्थितियों को साधने के लिए प्राथमिक स्तर पर भाषा नहीं सीखी जाती। तो इसका राइट आंसर पहला होगा। अगला प्रश्न है, जिस विधि में छात्र व अध्यापक विचारों का आदान प्रदान करते हैं वह विधि कहलाती है। वह कौन सी विधि कहलाती है? दोस्तों आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से आपको पहचान कर बताना है। तो इसका सही आंसर है जिस विधि में छात्र व अध्यापक विचारों का आदान प्रदान करते हैं वह विधि विचार विमर्श विधि कहलाती है। अगला प्रश्न है, हिंदी भाषा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा निबंधात्मक परीक्षाओं का लाभ है? कौन सा? दोस्तों आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से आपको पहचानना है। तो इसका सही आंसर होगा निबंधात्मक परीक्षाओं द्वारा इस बात का भी पता लगता है कि छात्र किस प्रकार से विचारों को संगठित करके लिख सकता है। तो इसका सही आंसर होगा पहला। अगला प्रश्न है, शिक्षण की वह कौन सी विधि है जिसमें सामान्य से विशिष्ट अथवा सामान्य नियम से विशिष्ट उदाहरण की ओर बढ़ा जाता है? बहुत ही अच्छा प्रश्न दोस्तों, चार ऑप्शन दिए हैं आपके सामने, इसका तो आपको सभी को आंसर पता होगा। तो इसका सही आंसर है निगमन विधि, जिसमें सामान्य से विशिष्ट अथवा सामान्य नियम से विशिष्ट उदाहरण की ओर बढ़ा जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा पहला होगा। अगला प्रश्न है, वर्तनी शिक्षण के लिए निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यास सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? कौन सा अभ्यास सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? दोस्तों आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से आपको पहचान कर बताना है। तो इसका सही आंसर है श्रुतलेख वर्तनी शिक्षण के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। तो इसका जो सही आंसर होगा तीसरा होगा। अगला प्रश्न है, अनुभव द्वारा व्यवहार में रूपांतर लाना ही अधिगम है, यह कथन किसका है? किसका दोस्तों? यहाँ कथन आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से आपको पहचानना है। तो इसका सही आंसर होगा यह कथन गेट्स का है। अगला प्रश्न है, भाषा शिक्षण का संप्रेषणात्मक उपागम किस पर बल देता है? किस पर बल देता है दोस्तों? आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से आपको सही आंसर को पहचानना है। तो इसका सही आंसर है भाषा शिक्षण का संप्रेषणात्मक उपागम बोलना कौशल पर बल देता है। तो इसका सही आंसर होगा चौथा। अगला प्रश्न है, बहुसांस्कृतिक पृष्ठभूमि वाली भारतीय कक्षाओं में भाषा शिक्षण के लिए अत्यावश्यक है। क्या अत्यावश्यक है दोस्तों? आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से आपको बताना है। तो इसका सही आंसर है बहुसांस्कृतिक पृष्ठभूमि वाली भारतीय कक्षाओं में भाषा शिक्षण के लिए अत्यावश्यक है कि परस्पर बातचीत के लिए अनेक अवसरों का निर्माण करना। तो इसका सही आंसर होगा पहला। अगला प्रश्न है, सहायक सामग्री के अंतर्गत उन सभी साधनों को सम्मिलित किया जाता है जिसकी सहायता से छात्रों की पाठ में रुचि बनी रहती है तथा वे उसे सफलतापूर्वक समझते हुए अधिगम के उद्देश्य को प्राप्त कर लेते हैं। यह कथन किसका है? किसका दोस्तों? आपके सामने चार विकल्प हैं, इसमें से बताना है यह कथन किसका है। तो इसका सही आंसर होगा यह कथन एलोवेन स्ट्रांग का है। तो इसका सही आंसर होगा पहला। अगला प्रश्न है, विशेष क्षमता वाले बच्चों की कक्षा में लेखन कौशल के अभ्यास के लिए महत्वपूर्ण है। क्या महत्वपूर्ण है दोस्तों? आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर होगा विशेष क्षमता वाले बच्चों की कक्षा में लेखन कौशल के अभ्यास के लिए विचारों की मौलिकता महत्वपूर्ण है। तो इसका राइट आंसर होगा पहला। अगला प्रश्न है, हिंदी भाषा में सतत और व्यापक मूल्यांकन करते समय आप किस बात पर विशेष ध्यान देंगे? किस बात पर विशेष ध्यान देंगे दोस्तों? आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से आपको बताना है। तो इसका सही आंसर होगा हिंदी भाषा में सतत और व्यापक मूल्यांकन करते समय विभिन्न संदर्भों में भाषा प्रयोग की कुशलता पर विशेष ध्यान देंगे। अगला प्रश्न है, माधुरी पढ़ते समय कभी कभी वाक्यों शब्दों की पुनरावृत्ति करती है, इसका यह भाषाई व्यवहार दर्शाता है कि क्या दर्शाता है दोस्तों? आपके सामने चार विकल्प हैं, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर होगा यह भाषाई व्यवहार दर्शाता है कि वहाँ पढ़ने में ज़्यादा समय लेती है। तो इसका जो सही आंसर होगा चौथा होगा। अगला प्रश्न है, उसने पढ़ा, उसने खाया और उसने चीखा जैसे भाषा प्रयोग दर्शाते हैं। किसको दर्शाते हैं? नियम का उल्लंघन, संदर्भ की समझ ना होना, नियम कंठस्थ ना होना या फिर नियमों का अति सामान्यकरण। तो इसका सही आंसर है उसने पढ़ा, उसने खाया और उसने चीखा जैसे भाषा प्रयोग नियमों का अति सामान्यकरण को दर्शाते हैं। तो इसका सही आंसर होगा चौथा।
निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर इस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। दोस्तों आपके सामने गद्यांश दिया हुआ है, इसको पढ़कर आपको आंसर देना है। ये प्रश्न क्रमांक 46 से लगाकर 54 तक इसी गद्यांश को पढ़कर आपको आंसर देना है। इस गद्यांश को नहीं पढ़ूंगा दोस्तों, बहुत टाइम लग जाएगा पढ़ने में, तो आप इसको पुश करके दोस्तों इस गद्यांश को पढ़ लीजिएगा। मैं आगे की ओर बढ़ा देता हूँ, थोड़ा सा वीडियो को आप पुश करेंगे तो ये वहीं पर ठहर जाएगा और आप इसको आसानी से पढ़ सकते हैं। और इस गद्यांश को पढ़कर ही दोस्तों आप आंसर दीजिएगा। तो अपन अब डायरेक्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। इसका पहला प्रश्न है गद्यांश का, बेरोजगारी की समस्या का पूर्ण समाधान नहीं होने के कारण के रूप में निम्नलिखित में से किसकी चर्चा नहीं की गई है? किसकी चर्चा नहीं की गई दोस्तों? यदि आपने गद्यांश को अच्छे से पढ़ा होगा तो इसका आप सही से आंसर दे सकोगे। तो इसका सही आंसर होगा बेरोजगारी की समस्या का पूर्ण समाधान नहीं होने के कारण के रूप में ग्रामीणों के अशिक्षित होने की चर्चा नहीं की गई है। तो इसका जो सही आंसर होगा दूसरा होगा। अगला प्रश्न है, योजनाओं का पूरा पूरा लाभ ग्रामीणों को क्यों नहीं मिल पाता है? क्यों नहीं मिल पाता दोस्तों? आपके सामने चार ऑप्शन दिए हैं, यदि आपने गद्यांश को अच्छे से पढ़ा होगा तो इसका भी आप आंसर आसानी से दे सकते हैं। तो इसका सही आंसर होगा ठीक ढंग से क्रियान्वित नहीं होने के कारण योजनाओं का पूरा पूरा लाभ ग्रामीणों को नहीं मिल पाता। तो इसका सही आंसर है पहला। अगला प्रश्न है,
किस कारण व्यक्ति को मानसिक रूप से प्रताड़ित होना पड़ता है? किस कारण होने पड़ता दोस्तों व्यक्ति को मानसिक रूप से प्रताड़ित? आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से बताना है आपको। तो इसका सही आंसर है बेरोजगारी के कारण व्यक्ति को मानसिक रूप से प्रताड़ित होना पड़ता है। अगला प्रश्न है, प्रस्तुत गद्यांश के माध्यम से लेखक क्या बताना चाहता है? क्या बताना चाहता है दोस्तों लेखक गद्यांश के माध्यम से? आपने यदि गद्यांश अच्छे से पढ़ा होगा तो आपको पता होगा इसका आंसर। तो इसका सही आंसर होगा प्रस्तुत गद्यांश के माध्यम से लेखक बेरोजगारी एवं इसके कुप्रभाव के बारे में बताना चाहता है। तो इसका सही आंसर है तीसरा। अगला प्रश्न है, प्रस्तुत गद्यांश में किसके महत्व पर बल दिया गया है? किसके महत्व पर बल दिया गया है दोस्तों प्रस्तुत गद्यांश में? आपके सामने चार विकल्प है, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है प्रस्तुत गद्यांश में निजी उद्यम एवं स्वरोजगार के महत्व पर बल दिया गया है। तो इसका सही आंसर है तीसरा। अगला प्रश्न है, रोजगारोन्मुखी का संधि विच्छेद है क्या है दोस्तों? इसका संधि विच्छेद आपके सामने चार विकल्प है, इसमें से बताना बहुत ही अच्छा प्रश्न है और बहुत ही सरल प्रश्न है। आपने यदि संधि पढ़ी होगी तो दोस्तों इसका आंसर आप आसानी से दे सकते हैं। तो इसका सही आंसर है जो रोजगारोन्मुखी में संधि विच्छेद होगा वो रोजगार प्लस उन्मुख इसका संधि विच्छेद होगा। अगला प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? दोस्तों आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से आपको सत्य कथन बताना है कौन सा है। तो इसका जो सत्य कथन होगा दोस्तों, लोगों को व्यावसायिक शिक्षा देकर उन्हें अपना व्यवसाय करने के लिए प्रेरित किया जा सकता है, यह कथन सत्य है। ये गद्यांश के अनुरूप दोस्तों इसका आंसर आपको देना है। तो इसके गद्यांश के जो अनुरूप इसका सही आंसर होगा दूसरा। अगला प्रश्न है, बेरोजगारी और अपराध के संबंध के बारे में लेखक क्या कहना चाहता है? क्या कहना चाहता दोस्तों बेरोजगारी और अपराध के संबंध में लेखक? आपके सामने चार विकल्प दिए, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर होगा जो बेरोजगारी और अपराध के संबंध में लेखक कहना चाहता है कि समाज में अपराध एवं हिंसा में वृद्धि का एक कारण बेरोजगारी भी है। तो इसका जो सही आंसर होगा तीसरा होगा। अगला प्रश्न है क्रियान्वयन का विश्लेषण है। जो क्रियान्वयन के है दोस्तों विश्लेषण बताना आपका क्या होगा। तो जो क्रियान्वयन का विश्लेषण होता है वो क्रियान्वित होता है। तो इसका सही आंसर पहला होगा। अगला प्रश्न है पद्यांश को पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों में सबसे उचित विकल्प चुनिए। दोस्तों आपको पद्यांश को पढ़कर उचित विकल्प का चयन करना है। ये प्रश्न क्रमांक 55 से 60 तक इसी पद्यांश में से आपको आंसर देना है। बहुत ही अच्छा पद्यांश है दोस्तों, एक बार आपको पढ़कर सुना देता हूँ। मुक्त करो नारी को मानव, चीर बंदनी नारी को, युग युग की बर्बर कारा से जननी सखी प्यारी को, छीन करो सब स्वर्ण पास उसके कोमल तन मन के, वे आभूषण नहीं दाम उसके बंदी जीवन के, उसे मानवी का गौरव दे पूर्ण सत्य दो नूतन, उसका मुख जग का प्रकाश हो उठे अंध अवगुठन। मुक्त करो जीवन संगनी को जननी देवी की आदरत, जग जीवन में मानव के संग हो मानवी प्रतिष्ठित, प्रेम स्वर्ग हो धरा मधुर नारी महिमा से मंडित, नारी मुख की नव किरणों से युग प्रभाव को ज्योतित। ये दोस्तों एक पद्यांश है, इसको पढ़कर आपको आंसर बताना है। तो अपन इसके आंसर की ओर बढ़ते हैं, सॉरी प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। पहला प्रश्न है कवि नारी को किस दशा से मुक्त करना चाहता है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है दोस्तों, यदि आपने पद्यांश को अच्छे से सुना होगा और अच्छे से पढ़ा होगा तो उसका आंसर आप दे सकते हैं। तो उसका सही आंसर है कवि नारी को पुरुष के संबंध से मुक्त करना चाहता है। अगला प्रश्न है छिन्न करो सब स्वर्ण पास से क्या तात्पर्य है? क्या तात्पर्य दोस्तों आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से आपको बताना है। तो इसका सही आंसर है छिन्न करो सब स्वर्ण पास का तात्पर्य नारी को सोने के आभूषण से अलग करना है। तो इसका जो सही आंसर होगा तीसरा होगा। अगला प्रश्न है कवि नारी को किन किन रूप में प्रतिष्ठित करना चाहता है? किन किन रूप में प्रतिष्ठित करना चाहता है दोस्तों आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से आपको बताना है। तो इसका सही आंसर है कवि नारी को मानवीय युग का प्रकाश देने वाली के रूप में प्रतिष्ठित करना चाहता है। तो उसका जो सही आंसर होगा चौथा होगा। अगला प्रश्न है युग युग की बर्बर कारा से पंक्ति में कौन सा अलंकार है? दोस्तों कौन सा अलंकार है युग युग की बर्बर कारा में अलंकार बताना है। आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो उसका सही आंसर है जो युग युग की बर्बर कारा में जो अलंकार है वो पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। इसका मैंने दोस्तों इसके पहले वाले वीडियो में इसका जिक्र किया था, यदि वो वीडियो आपने नहीं देखा तो उसको देख लीजिएगा। तो अपन अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है जगजीवन में समास है। जो जगजीवन है दोस्तों, इसमें आपको समास बताना है, कौन सा समास है जगजीवन में, तो इसका सही आंसर है जो जगजीवन में समास है वो तत्पुरुष समास है। अगला और लास्ट प्रश्न है, प्रस्तुत पद्यांश का उचित शीर्षक है। जो प्रस्तुत पद्यांश है उसका उचित शीर्षक आपको बताना है, पद्यांश है उसका उचित शीर्षक क्या है, तो उसका जो उचित शीर्षक होगा दोस्तों नारी मुक्ति का आह्वान होगा। तो दोस्तों आज के 30 प्रश्न आपको कैसे लगे प्लीज़ मेरे कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा, और यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट्स और शेयर करना ना भूले। और अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को दबाइए जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे। धन्यवाद।